प्रधाम नंद्री नरेंद्र मोती ने ओडिसा में चक्रवात फोनी के कारण हुई शत्ती का आंकलन करने के लिए सोंबार को हवाई सर्वेक्षन किया प्रधाम नंद्री नरेंद्र मोती ने ओडिसा में पोनी चक्रवात के कारण हुई शत्ती का आंकलन किया इसके बाद उन्हों ने ओडिसा के मुख्यमंद्री नमीन पतनायक और शीर शाजिकार्यों के संग समिक्षा बैठा की उन्हें पश्चिमंगाल में भी इसी तरह की पोनी समिक्षा बैठा कर दी थी लेकिन पश्चिमंगाल की मुख्यमंद्री ममता बनर जी ने उनके साथ पोनी समिक्षा बैठा करने से इलकार कर दिया बसपा सुप्रीमो मायावती ने सोमवार सुभा लुक्सवा चुनाव के पाचवे चरण के दौरान लखनव से अपने मताजिकार का प्रयोग किया इस बार बसपा ने लखनव सीट से अपना प्रत्याशी ने हुता रहा है क्योंकि सपा बसपा रालोद महागर बंदन के तहट लखनव सीट सपा के खाते में से लिगी केंद्री मंत्री और अमेठी से बीजिपी प्रत्याशी स्मरती नानी ने कॉंगिसर्थिक शाहल गाधी पर बूस कैप्चिरिंग करने का आरूप लगाया है उन्होंने एक ट्वीट भी टैग किया है जिसमें एक वीडियो में एक बुजर्ग महिला जबर्जस्ती कॉंग्रेस के पक्ष में मत्रान कराने का आरूप लगा रही है एसल मैक्सुक जील मामले में दिल्ली की राउजाविन्यू कोर्ट ने पूर्व वितम मंत्री पीजी दंबरम और कार्ती चिदंबरम की गिरफतारी पर रोग 30 मई तक बढ़ा दी है के सामने कोई चुनाती नहीं है राजनात सिंग ने आज लखनव में अपने मताजिकार का प्रियोग किया गॉर्ट लखनव में राजनात सिंग के सामने सपा बस्पा और आलोग महागडवन्धन से एक उनम सिन्हाथ चुनावी वैताने है कॉंग्रिस के वज़ सिनिता कपिल सिब्बल ने कहा कि मौझूदा लोगसभा चुनाव में कॉंग्रिस के अपने दम पर बहुमत हासिल करने की संभावना नहीं है बुर्के और घुंगट बैन पर बयान देकर चारोतरफ से घिरे लेखक और गितकार जाविद अक्तर के बेटे फरहान अक्तर ने मीडिया के सामने चुक्पी तोड़ी इस मद्धिदेश में भी साथ सीटों पर बोर डाले जा रहे हैं जहां पर एक करोड उन्नीस लाग से ज्यादा मतदाता मतदान करेंगे खनवा में बीजेपी नेता विजेशाह की कॉंग्रेस नेता बसंत पमार से जड़प हो गई जड़प इतनी बढ़ गई की विजेशाह की पत्नी भावना शाह को बीज बचाप करने की लिया ना पड़ा